नमस्कार, मैं NIDHI RATAN और आप देख रहे हैं national dastak। आज चौथे चरण का मतदान है। तेरह राज्यों में छियानवे सीटों पर वोटिंग हो रही है, लेकिन सोचिए आधे दिन का मतदान हो चुका है और कैसे ईवीएम की गड़बड़ी को लेके खबरें हमारे सामने आ रही हैं। तमाम लोगों की एक शंका रहती है, तमाम लोगों का इलेक्शन कमीशन से एक सवाल रहता है, तमाम लोगों का सरकार से एक सवाल रहता है कि ईवीएम की गड़बड़ी की वजह से सरकार बहुमत में आ रही है। लेकिन सोचिए चुनाव के दौरान जब ऐसी खबरें हमारे सामने आती हैं तो कहीं ना कहीं जो जनता का वाजिब सवाल है वो कहीं ना कहीं वो जायज़ ठहरता है। आप लगातार देखेंगे कि किस तरीके से लगातार चौथे चरण का चुनाव हो रहा है और आधे दिन भी पूरा नहीं हुआ है और किस तरीके से खबरें सामने आने लगी हैं। कहीं तो ईवीएम में इस तरीके की गड़बड़ी की खबरें हमारे सामने आ रही हैं कि वोट वो दे रहे हैं किसी और कैंडिडेट को और फूल के, कमल के फूल की पर्चियां निकल रही हैं। सोचिए किस तरीके से चुनाव आयोग कह रहा था कि इस देश में फेयर लेस चुनाव होगा, ये चुनावी महोत्सव में सबको अपनी भागीदारी निभानी चाहिए और कैसे चुनाव आयोग बड़े-बड़े वादे कर रहा था, बड़े-बड़े दावे कर रहा था, लेकिन सोचिए इन खबरों पर कोई संज्ञान नहीं लिया जा रहा। कहीं खुलेआम आचार संहिता की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, तो कहीं कैंडिडेट के साथ बर्बरता की जा रही है और कहीं ईवीएम में गड़बड़ी की खबरें हमारे सामने आ रही हैं। सोचिए कैसे, किस मुंह से इलेक्शन कमीशन कह रहा था कि पारदर्शिता वाला चुनाव होगा जिसमें कोई गड़बड़ी नहीं होगी, उसको लोकतंत्र बचाने के लिए चुनाव रखा जाएगा, संविधान को बचाने के लिए चुनाव किया जाएगा, लेकिन सरेआम गड़बड़ी की जा रही है, सरेआम गुंडागर्दी की जा रही है, सरेआम किस तरीके से लोगों के साथ बदसलूकी की जा रही है। सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए।
हमने साइकिल पर बटन दबाई, कमल का फूल का निशान निकल रहा है।
तो देखा आपने वीडियो, इस वीडियो को इमरान प्रतापगढ़ी ने ट्वीट किया है। प्रिय केंद्रीय चुनाव आयोग, आप अगर जाग गए हो तो लखीमपुर खीरी से आ रही ईवीएम की शिकायतें सुने। जनता कह रही है कि बटन कोई और दबा रहा है, पर्ची कमल की निकल रही है। सोचिए गोला गोकर्णनाथ लखीमपुर खीरी की ये खबरें हमारे सामने आ रही हैं जिसमें लगातार वहां के वोटर्स कह रहे हैं कि हम किसी और कैंडिडेट को चुनाव देना चाहते हैं, लेकिन सोचिए कैसे कमल के फूल पर हमारा वोट जा रहा है और कमल के फूल की पर्ची निकलकर हमारे सामने आ रही है। ये सरेआम वोटरों के साथ धांधलीबाजी की जा रही है, धोखाधड़ी की जा रही है। और ये, ये दूसरी खबर का वीडियो देखिए।
ना ना अकोय ᱮᱢᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ?
सिंहभूम लोकसभा में सोनुआ ब्लॉक में बालजोड़ी ब्लॉक में आज मतदान के दिन मतदाताओं को भाजपा अपने चुनाव चिन्ह और मोदी के फोटो वाला वोटर पर्ची दे रही है। मुकदर्शक बने रही है इलेक्शन कमीशन और तुरंत कोई कार्रवाई नहीं होगी। तो लगातार लोग जो हैं वो किस तरीके से इन खबरों को एक्सपोज कर रहे हैं, लेकिन देश का चुनाव आयोग आंख मूंद कर सो रहा है। देश का चुनाव आयोग विपक्षी नेताओं के लिए एक्टिव हो जाता है, विपक्षी नेताओं की छानबीन के लिए एक्टिव हो जाता है, लेकिन सोचिए कैसे सरेआम गुंडागर्दी की जा रही है, कैसे आचार्य संहिता की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, कैसे संवैधानिक मूल्यों का मजाक बनाया जा रहा है, ये सरेआम देखा जाता है। वीडियो में ये जो मोहतरमा दिख रही हैं, ये भाजपा के लिए वोट मांग रही थी। सोचिए कैसे सरेआम कानून के खिलाफ जाकर बीजेपी जो है वो वोट जीतने का काम करती है। एक सरकारी पोलिंग कर्मचारी द्वारा लोगों का भाजपा को वोट देने का दबाव बनाना लोकतंत्र का गला घोटने जैसा है। इलेक्शन कमीशन जिंदा है तो इस महिला कर्मचारी पर कठोर कार्रवाई करे। ये मैडम जो है वो सरकारी कर्मचारी हैं, इसके बावजूद वो लोगों पर दबाव बना रही थी, जनता पर दबाव बना रही थी कि जनता भाजपा को वोट करे। तमाम सबूत सामने होने के बाद भी इलेक्शन कमीशन में बैठे राजीव कुमार को ये तमाम खबरें नहीं दिखाई देती हैं। साक्षी जोशी ने ट्वीट किया है, शर्म तो आपको आएगी नहीं इलेक्शन कमीशन, चुल्लू भर पानी में डूब मरो, संविधान का मजाक बनाकर रख दिया है आप लोगों ने। सोचिए बीजेपी कैंडिडेट कैसे बुरखे महिलाओं को उठाने का काम कर रही हैं, कैसे लोगों के साथ बदसलूकी की जा रही है, कैसे महिलाओं के साथ बर्बरता की जा रही है। और ये मध्य प्रदेश के उज्जैन में ये पीठासीन अधिकारी मतदान केंद्र के अंदर मोदी मोदी के नारे लगा रही थी। पकड़े जाने पर हाथ जोड़कर माफी मांग रही है। कांग्रेसी प्रत्याशी महेश परमार ने इस मामले में धरना दिया, तब कलेक्टर ने इन्हें ड्यूटी से हटा दिया। तो ये है मदर ऑफ डेमोक्रेसी, जिसको लगातार भाजपा बचाने का काम कर रही है। चुनाव से 24 घंटे पहले सिंहभूम लोकसभा में भाजपा अपने चुनाव चिन्ह और मोदी के फोटो के साथ मतदाताओं को मतदाता पर्ची बांट रही थी, जिसमें मोदी जी की फोटो के साथ 400 पार का नारा लिखा गया था। सोचिए, ये है बीजेपी का विकास, ये है बीजेपी के विकास की गारंटी कि आप ईमानदारी से चुनाव तक नहीं जीत सकते हैं। कैसे आचार्य संहिता की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं और इस पर चुनाव आयोग तो कोई संज्ञान नहीं लेगा। इस पर हमारे देश का इलेक्शन कमीशन आंख मूंद कर सो चुका है, जो लगातार तभी एक्टिव होता है जब कोई नेता विपक्षी गठबंधन का हो। झारखंड के सिंहभूम लोकसभा में सोनुआ ब्लॉक के बालजोड़ी ब्लॉक में आज मतदान के दिन मतदाताओं को भाजपा अपने चुनाव चिन्ह और मोदी के फोटो वाला वोटर पर्ची दे रही है। चुनाव आयोग जिंदा है कि मर चुका है? तमाम लोग जो हैं वो चुनाव आयोग से सवाल कर रहे हैं। सोचिए, देश में सरेआम लोकतंत्र का गला घोटा जा रहा है, देश में सरेआम लोगों से उनका वोट का अधिकार छीना जा रहा है, इसके बाद भी चुनाव आयोग जो है वो आंख मूंद कर सो रहा है, कोई कार्रवाई नहीं करता। एनसीपी नेत्री सुप्रिया सुले का आरोप है कि बारामती में जिन स्ट्रिंग रूम में ईवीएम रखी हुई है वहां का सीसीटीवी 45 मिनट तक बंद कर दिया गया। सोचिए, ये ईमानदारिता से चुनाव किया जा रहा है। देश के प्रधानमंत्री 400 पार का नारा दे रहे हैं। अरे चुनाव कराने की क्या जरूरत है जब इसी तरीके की धांधली करके आपको चुनाव जीतना है।
नरेश बालियान ने ट्वीट किया, ये बात ध्यान रखे इलेक्शन कमीशन कि किसी तरह की गड़बड़ी ईवीएम में हुआ तो इस देश की जनता हिसाब मांगेगी, फिर उसका जवाब नहीं दे पाओगे। अगर लग रहा होगा कि गड़बड़ी आसानी से हो जाएगी तो भूल जाओ, इस देश के लोकतंत्र के खिलाफ बिल्कुल नहीं चलेगा। ईवीएम का रूम सीसीटीवी 45 मिनट तक बंद रहा, यह बेहद खतरनाक और संदेहजनक है। लोगों का जो सवाल है वो कैसे सही साबित नहीं होगा जब इस तरीके की खबरें हमारे सामने आ रही हैं। यहाँ तक कि bsp सुप्रीमो mayawati ने भी सवाल उठाया है कि अगर ईवीएम में गड़बड़ी नहीं हुई तो मोदी सरकार का इस बार पत्ता साफ है। तो सोचिए, हैदराबाद की यह भाजपा प्रत्याशी, पहले ये मैडम ने मुस्लिम विरोधी बयान दिया था और अब मालती लता ने बूथ पर जाकर मुस्लिम महिलाओं के हिजाब तक को उतार कर वोटर आईडी चेक की। और हमारे देश का इलेक्शन कमीशन कहता है कि देश के इस चुनावी महोत्सव में आप ईमानदारी से वोट दीजिए। और कैसे लोगों के अधिकारों के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। लखीमपुर खीरी में किसानों को गा-, गाड़ी से कुचलकर भी चुनाव कैसे जीता जा सकता है, ये बदमाश भाजपा से सीखना चाहिए। लगातार लोगों के साथ बदसलूकी की जा रही है, लोगों के तमाम जो जरूरी मुद्दे हैं उनको भटकाया जा रहा है। देश का टीवी अखबार कैसे आंख मूंद कर सोने का नाटक करा है, यहाँ तक कि चुनाव आयोग पर भी तमाम गंभीर सवाल खड़े होते हैं। bsp सुप्रीमो mayawati ने आज बड़ा ट्वीट किया, देश में लोकसभा के लिए सात चरणों में हो रहे आम चुनाव के आज चौथे चरण की वोटिंग में अपने वोट के बहुमूल्य अधिकार का प्रयोग करके, अर्थात पहले मतदान फिर जलपान का संकल्प लगातार जारी रखना है, तभी जनहित जन कल्याण अच्छी सरकार देश में संभव हो पाएगी। आपका हर वोट जबरदस्त महंगाई, गरीबी, बेरोजगारी, पिछड़ापन, पलायन की विविधता आदि के खिलाफ होना चाहिए, तभी जीवन का मुक्ति मार्ग बन सकता है तथा आपकी तरक्की के दरवाजे सत्ता की मास्टर चाबी के माध्यम से खुल सकते हैं, जैसा कि डॉक्टर अंबेडकर चाहते थे। तो bsp सुप्रीमो mayawati ने जनता से ये अपील की है सीधा सीधा कि अपने वोट से चोट कीजिए, क्योंकि ये पर्व जो है वो आपके संवैधानिक अधिकारों को बचाने का है। लेकिन सोचिए एक तरफ कैसे आचार संहिता के साथ साथ कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं और आज तेरह राज्यों में छियानवे सीटों पर मतदान हो रहा है। आधे दिन में इस तरीके की खबरें आना बेहद ज्यादा चिंताजनक है लोकतंत्र के लिए भी, संविधान के लिए भी। इस खबर पर आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए और आपके राज्यों में चुनावी हालत क्या है ये भी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।